हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Diploma Walla पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं LCM HCF का क्वेश्चन, यानी कि बेसिक हमने पिछले वीडियो में सीख लिया था। इस वीडियो में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि बीस इक्यानवे, चौंतीस पचासी और अड़तालीस उन्यासी का महत्तम समापवर्तक यानी कि एच सी एफ दिया है, यक्स है, तो यक्स के अंकों का योग। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, इनका इनका एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ आप लोगों के लिए हमने तीन तरीके बताए, आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं। पहला तरीका हमारा था भाग विधि, तो इस क्वेश्चन के लिए सबसे बेस्ट तरीका आपका भाग विधि होगा। दूसरा तरीका हमने गुणनखंड विधि बताया था, आप उससे भी निकाल सकते हैं। और चौथा तरीका हम, सॉरी तीसरा तरीका हमने आपको अंतर विधि बताया। तो यहाँ पे जो सबसे बेस्ट विधि होगा आपका वो होगा भाग विधि। भाग विधि से जब इनका एच सी एफ निकालेंगे, इन संख्याओं का एच सी एफ बीस इक्यानवे, चौंतीस पचासी और अड़तालीस, इनका एच सी एफ आ जाएगा। देखिए अब एच सी एफ अगर हम निकाल के दिखाएं तो काफ़ी ज़्यादा आपको टाइम लग जाएगा, तो हम वीडियो को हमें छोट छोटा सा बनाना होता है, तो इसलिए हम पहले से ही एच सी एफ आपको निकाल के दिखा दिए, मतलब निकाल के रखे हैं, आपको सिर्फ यहाँ दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एच सी एफ निकालेंगे तो इनका एच सी एफ आ जाएगा छः सौ सत्तानवे, इनका एच सी एफ छः सौ सत्तानवे, तो इनके अंकों का योग कह रहा है तो नौ सात सॉरी नौ छः पंद्रह सात बाईस, इनके अंकों का योग क्या आ जाएगा बाईस। कुछ नहीं करना, बस एच सी एफ निकाल के उनके अंकों का योग कर देना है। अब आइए दूसरे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन आपका देखिए क्या है, तीस तिहत्तर सत्रह छप्पन और अड़तालीस उनतीस, इनका एच सी एफ निकाला है और एच सी एम है यक्स, तो यक्स के गुणनफल क्या मतलब अंकों का गुणनफल। तो देखिए यहाँ पे हम अंतर विधि से इसका निकालना सही रहेगा। कैसे रहेगा देखिए, अब भाग विधि से भी इसका एच सी एफ निकाल सकते हैं, भाग विधि से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे बे, जो बेस्ट तरीका हमारे हिसाब से होगा वो होगा अंतर्विधि। तो अंतर्विधि से कैसे निकालते हैं देखिए हम यहाँ पे निकाल के आपको दिखा दे रहे हैं। तो इन दोनों का अगर अंतर हम देखें तो इन दोनों का अंतर क्या हो जाएगा तेरह सत्रह, इन दोनों का अंतर क्या हो जाएगा तेरह सत्रह। और इसी तरह से इन दोनों का अगर हम अंतर निकालें तो इन दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, इन दोनों का अंतर हो जाएगा सत्रह छप्पन। तो अब देखिए हमने आपको बताया था कि इनका जो ये तीनों संख्याएं हैं इनका जो एच सी एफ होता है, पहले वीडियो जो जो लोग पहला वीडियो नहीं देखे हैं वो जा कर के पहले जो हमारा फर्स्ट वीडियो आया है L C M H C F का उसको जाके देख लेंगे, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। जो इनका एच सी एफ होता है वही इनके अंतर का भी एच सी एफ होता है। ये सारी चीज़ें हमने आपको पहले भी बता चुका है। तो देखिए अब इनका एच सी एफ निकालेंगे तो इनका एच सी एफ अब हमें थोड़ा सा आसानी होगा, क्योंकि देखिए या तो ये खुद संख्या यही होती है एच सी एफ, कोई भी जो दो संख्या हो, देखिए पहले हमें तीन संख्या थी, अब हमें मिल गई दो संख्या। तो दो संख्याओं में या तो ये छोटी वाली संख्या होगी या तो इसका कोई फैक्टर होगा। तो छोटी वाली संख्या तो है नहीं, क्योंकि ये छोटी वाली संख्या इसको डिवाइड नहीं करेगी, तो इसका कोई फैक्टर होगा। तो हम सिंपली इसका फैक्टर करते हैं, तो इसका फैक्टर करेंगे तो एक तीन होगा और एक फैक्टर इसका चार सौ उनतालीस होगा। फैक्टर करने आप लोगों को आता होगा, इसका फैक्टर कैसे करते हैं, जैसे कि ये मान लीजिए तेरह सत्रह है, तेरह सत्रह। तो इसका सबसे पहले ये देखें तो दो से तो कटेगा नहीं, तो तीन से हम चेक करते हैं, तो तीन चौका बारह, तीन त्रिका नौ और तीन नवा सत्ताईस। तो इस तरह से। और ये देखिए ये जो चार सौ उनतालीस आया, ये चार सौ उनतालीस से चार बार में ये भी कट जाएगा, चार सौ उनतालीस बार में। यानी यहाँ पे हमको क्या दिखाई दिया कि ये चार सौ उनतालीस दोनों में कॉमन है और ये दोनों क्या है, ये दोनों एक दूसरे से कोप्राइम है। यही चीज़ हम कल आप लोगों को समझा रहे थे कि एच सी एफ के बाद जो संख्याएं बचती हैं वो आपस में क्या होती है, कोप्राइम, यानी इनमें इनमें कोई चीज़ कॉमन नहीं होता है। तो हमें ये दो चीज़ें मिल गई चार और तीन, यानी चार और तीन में कोई चीज़ कॉमन नहीं है, तो ये जो संख्या बची बड़ी वाली यही हमारी क्या हो जाएगी, एच सी एफ हो जाएगी। यानी इन संख्याओं का एच सी एफ क्या हो गया, चार सौ उनतालीस हो गया। तो अब हमारा क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि यक्स के अंकों का गुणनफल, तो इसका गुणनफल चार तीन बारह नवा एक सौ आठ, इनका गुणनफल क्या हो जाएगा एक सौ आठ, यही आंसर हो जाएगा। देखिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये हम आपको तरीका बता रहे हैं एच सी एफ निकालने का। आप चाहें तो भाग विधि से भी निकाल सकते हैं, लेकिन भाग विधि थोड़ा सा आपका लेंदी होगा। और ये थोड़ी बहुत अगर आपको पकड़ में आ रही होगी तो अभी इतने ज़्यादा इससे क्वेश्चन है, करते करते आपको एक एक टाइम ऐसा आएगा कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होने लगेंगी कि ये है क्या चीज़ और इससे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। एग्जाम में ज़्यादातर जैसे देखिए ये जो तरीका हम आपको बता रहे हैं इससे काफ़ी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने वाले हैं, मतलब ये तरीका बिना लगाए आपको क्वेश्चन सॉल्व करना थोड़ा सा कठिन होगा, इसलिए ये तरीकों को सीखना जो है बहुत ज़रूरी है। अभी देखिएगा आगे L C M H C F number system सब में आपका इस तरह के सवाल आपको दिए गए हैं। तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं कि अभी एच सी एफ निकालना है तो हम क्या कर रहे हैं, अंतर्विधि से निकाल रहे हैं। अब भाई तीसरे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए जैसे तीसरा नंबर ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि दो संख्याओं का योगफल क्या है, तीन सौ बयालीस है। फिर कह रहा है कि उनका महत्तम समापवर्तक यानी एच सी एफ क्या है, उन्नीस है। तो ऐसी संख्याओं के कितने युग्म बनाए जा सकते हैं। तो अभी हमने क्या किया, मानते हैं कि उन्नीस ये क्या है, एच सी एफ है। तो एच सी एफ जो होता है, हमने आपको कल यही चीज़ समझाया था कि अंतर जब हम लेते हैं तब भी हमारा अंतर का भी एच सी एफ कैसे सेम होता है, यही चीज़ हम आपको समझाए थे। जैसे मान लीजिए कि एच सी एफ इसका उन्नीस है, तो उन्नीस क्या होगा, पहली भी संख्या में शामिल होगा और दूसरी भी संख्या में शामिल होगा। एच सी एफ क्या होता है, दोनों संख्याओं में शामिल होता है, क्योंकि ये ऐसा एच सी एफ क्या होता है, सबसे बड़ी संख्या होती है, वह सबसे बड़ी संख्या होती है तो दोनों संख्याओं को डिवाइड कर दे, तो डिवाइड करेगी। इसका मतलब क्या है कि अगर उन्नीस किसी संख्या को डिवाइड कर रही है तो या तो वो खुद उन्नीस होगी या तो उन्नीस का कोई मल्टीपल होगा, तो यानी कि इस संख्या में भी उन्नीस होगा और इस संख्या में भी उन्नीस होगा। तो हम मान लेते हैं कि दो संख्याओं का योगफल क्या है, तीन सौ बयालीस। तो एक संख्या हम मान लेते हैं उन्नीस एक्स और एक संख्या क्या मान लेते हैं, उन्नीस वाई।
अब इन दोनों संख्याओं का योगफल दिया है तीन सौ बयालीस, तो हम क्या करेंगे, उन्नीस एक्स प्लस उन्नीस वाई क्या दिया है तीन सौ बयालीस। यहाँ से हम एक्स प्लस वाई का मान निकाल सकते हैं, एक्स प्लस वाई और ये उन्नीस आपका क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। तो इसको हम इधर पक्षांतर करेंगे तीन सौ बयालीस, तो यानी एक्स प्लस वाई का मान यहाँ से अगर निकालें तो उन्नीस से इसको काट देंगे तो ये उन्नीस से कितनी बार में कट जाएगा, अट्ठारह बार में कट जाएगा। उन्नीस से अट्ठारह बार में ये कट गया तो एक्स प्लस वाई का मान क्या आ गया, अट्ठारह आ गया। अब आपसे पूछ रहा है कि ऐसे कितने युग्म बनाए जा सकते हैं, मतलब ऐसी संख्याओं की, मतलब ये संख्या देखिए कोई ज़रूरी तो है नहीं कि ये सिर्फ उन्नीस एक्स है उन्नीस वाई है, तो कोई ये दो संख्याएं हैं जिसका एच सी एफ क्या है उन्नीस है और उनका योगफल ऐसे इतना है। ऐसी कई संख्याएं बनाई जा सकती हैं। तो वही हमसे जानना चाह रहा है कि ऐसी कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं। तो हमको देखिए अब ये मिल गया एक्स और वाई का मान, एक्स और वाई का मान मिल गया। तो वह यही चीज़ हम आपसे समझा रहे थे कि अगर एच सी एफ हम किसी संख्या से निकाल लें, अभी दूसरे क्वेश्चन में हम यही समझा रहे थे कि एच सी एफ अगर किसी संख्या में निकाल लें तो जो एक्स और वाई होता है ये एक दूसरे का को प्राइम होता है। को प्राइम होने का मतलब इन दोनों में कोई चीज़ें कॉमन नहीं होती हैं। तो एक्स और वाई का मान हमने क्या निकाल लिया, अट्ठारह। तो अट्ठारह कौन कौन सी संख्या हो सकती है, देखिए एक तो सत्रह और एक, सत्रह एक अट्ठारह, एक और सत्रह में कोई चीज़ कॉमन नहीं है, तो एक जोड़ा तो ये बन सकता है, यानी एक्स का मान एक और वाई का मान अगर हम सत्रह ले लें तब भी हमारा जो योगफल आएगा क्या आएगा, यही आएगा, क्योंकि देखिए ये सत्रह सात एक्स और वाई सत्रह एक अट्ठारह। अब देखिए दूसरी संख्या क्या हो सकती है, दूसरा जोड़ा क्या हो सकता है, अगर हम कहें कि सोलह, आप देखिए सोलह दो अट्ठारह होता है, सोलह और दो अट्ठारह होता है, तो क्या ये होगा, आप खुद से सोचिए क्या होगा, नहीं होगा, क्योंकि ये एक दूसरे के को प्राइम नहीं है, क्योंकि दो इसमें भी दो है, शामिल इसमें भी दो है, तो ये दूसरों एक दूसरे को प्राइम नहीं है, ये क्या है, को प्राइम नहीं है, तो ये नहीं ले सकते हैं। लेकिन अट्ठारह में लेना है तो पंद्रह तीन ले लें, नहीं ले सकते हैं। क्यों नहीं ले सकते हैं, क्योंकि पंद्रह में तीन क्या है, कॉमन है। अच्छा अब यहाँ आ गया तो देखिए पंद्रह तीन नहीं ले सकते हैं, चौदह चार नहीं ले सकते हैं क्योंकि को प्राइम नहीं है। लेकिन पाँच और तेरह ले सकते हैं, तो आप कहेंगे बिल्कुल, क्योंकि पाँच और तेरह में कोई कॉमन नहीं है, यानी को प्राइम है। दो हो गया तीन, दो हो गया दो जोड़े। अब देखिए एक हमारा क्या बन सकता है जोड़ा, सात और ग्यारह, सात और ग्यारह, दो ये तीन जोड़े बन गए। तो ऐसे कितने जोड़े बनाए जा सकते हैं, तो ऐसे तीन जोड़े बनाए जा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। यही चीज़ हम आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि अगर एच सी एफ हम निकाल दें तो जो संख्याएं बचती हैं जैसे कि एक्स और वाई, ये आपस में क्या होंगे, को प्राइम होंगे, इन दोनों में कोई चीज़ कॉमन नहीं होता है। तो इसी आधार पे हम देखिए इस तरह से जोड़े अगर पूछ दे तो इस तरह से हम जोड़े भी निकाल सकते हैं। यानी एच सी एफ हमने निकाल दिया तो हमने एक्स प्लस वाई का मान पता चल गया।
अगर एक्स प्लस वाई का मान पता चल गया तो एक्स और वाई ऐसी संख्या होंगी जो को प्राइम होंगी और उनका योग क्या होगा, अट्ठारह होगा। तो ऐसे हम जोड़े निकाल लिए। और भी क्वेश्चन आएंगे, वहाँ भी हम सीखेंगे, बिल्कुल परेशान मत होइएगा, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। आइए चौथे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए चौथे नंबर के क्वेश्चन में कह रहा है कि देखिए LCM HCF से मतलब जब एलसीएम से क्वेश्चन बनता है तो ज़्यादा संभावना रह, मतलब संभावना रहता है कि ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछ ले, घंटी वाला। जैसे कि इसमें कह रहा है कि छः घंटियाँ क्रम से एक घंटी बारह मिनट पे बजती है, हर बारह मिनट पे बजती है, एक घंटी हर नौ मिनट पे बजती है, एक घंटी हर एक छः मिनट पे बजती है, एक आठ मिनट पे बजती है, एक तीन मिनट और एक दस मिनट पे। यानी इतनी घंटियाँ हैं, छः घंटियाँ हैं, वो अलग अलग टाइम पे बजती हैं। मतलब एक बारह मिनट बाद बजती है, एक नौ मिनट, एक छः मिनट, एक मिनट आठ मिनट और एक तीन मिनट और एक दस मिनट। तो कौन सा ऐसा टाइम है कि तीनों मतलब एक ही मतलब छः घंटियाँ क्या है एक साथ बजें, तो वो टाइम निकालना होता है। वो टाइम जब पता चल जाएगा तो यहाँ पे पूछ हमसे क्या रहा है कि इतने अंतराल पे स्वतः बजती हैं, तो शुरू होने के क्षण से बारह घंटे में वे एक साथ कितनी बार बजेंगी, तो बारह घंटे में कितनी बार बजेंगी। तो सबसे पहले हम ये देखना होगा, एक साथ पूछ रहा है तो एक साथ ही ये कब बजेंगी, कितने देर के बाद ये एक साथ बजेंगी। तो अगर ये हमें निकालना होगा कि कितने देर के बाद एक साथ बजेंगी, तो हम क्या करते हैं, इनका एलसीएम निकाल लेते हैं। इनका क्या निकालते हैं, एलसीएम निकालते हैं। तो इनका एलसीएम अगर हम निकालें तो इसके लिए हमने आपको तरीका बताया गुणनखंड विधि और भाग विधि। तो आप कोई भी तरीका से आप अपना सकते हैं। तो यहाँ इसका एलसीएम अगर निकालें तो इनका एलसीएम आ जाएगा तीन सौ साठ। इन सब का एलसीएम निकालेंगे तो क्या आ जाएगा तीन सौ साठ। ये क्या आएगा मिनट, क्योंकि ये मिनट के अंतराल पे बज रही हैं तो इनका एलसीएम आ गया मिनट। तो यहाँ पे कह रहा है कि बारह घंटे में, तो हमें इसको घंटे में कन्वर्ट करना होगा, तो तीन सौ साठ को हम घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो साठ से भाग करेंगे, तो ये जीरो जीरो यानी छः घंटे, यानी ये हर एक छः घंटे पे एक साथ बजेंगी। अलग अलग टाइम पे मिनट मिनट ये बज रही थी, लेकिन ये प्रत्येक छः घंटे पे ये एक साथ बजेंगी। कितने, छः घंटे पे। तो कह रहा है बारह घंटे में वे एक साथ कितनी बार बजेंगी, तो बारह घंटे में अगर देखा जाए तो एक मतलब प्रत्येक छः घंटे पे, तो बारह घंटे में कितना, छः दूना बारह, यानी दो बार बारह घंटे में कितनी बार बजेंगी, दो बार बजेंगी। अब आइए चौथे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं, सॉरी पाँचवें नंबर पे चलते हैं। ये तो चार नंबर का क्वेश्चन था, ये हमने कर लिया। अब देखिए पाँचवें नंबर के क्वेश्चन में ये तीन संख्याएं दी गई हैं, दो सौ तिहत्तर, तीन सौ बारह और तीन सौ इक्यावन। दो सौ तिहत्तर और दिया है आपका तीन सौ बारह और क्या है तीन सौ इक्यावन। इनका एच सी एफ आपसे पूछ रहा है कि इनका जो एच सी एफ होगा वो एक्स है, तो एक्स का मान किसके किसके मतलब किन दो संख्याओं के बीच में होगा। तो हम एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ निकालने के लिए आप चाहे गुणनखंड विधि से निकालें या भाग विधि से निकालें या फिर अंतर्विधि। तो सबसे बेहतर तरीका यहाँ पे अंतर्विधि होने वाला है। कैसे देखिए, तीन सौ बारह और तीन सौ तिहत्तर, सॉरी दो सौ तिहत्तर, तीन सौ बारह और दो सौ तिहत्तर का अंतर निकालेंगे तो कितना होगा उनतालीस। फिर यहाँ तीन सौ इक्यावन और तीन सौ बारह का अंतर निकालेंगे तो उनतालीस। तो इनका एच सी एफ ही क्या हो जाएगा इन दोनों संख्याओं में, देखिए इनका फैक्टर क्या बनेगा, एक एक वन बनेगा और ये उनतालीस, ये बना सकते हैं हम क्योंकि देखिए दोनों संख्या में यही है। तो सबसे बड़ी संख्या क्या है, उनतालीस ही है, तो उनतालीस ही इसका क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा, थर्टी नाइन। तो थर्टी नाइन इनका जब एच सी एफ हो गया तो ये किन दो संख्याओं के बीच है, तो थर्टी नाइन है आपका पैंतीस और चालीस के बीच। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि इसका जो एच सी एफ है वो पैंतीस और चालीस के बीच में है। आसान सा क्वेश्चन था, आप चाहे जी जिस विधि से निकालना चाहें आप निकाल सकते हैं H C F. H C F निकालेंगे तो उसका एच सी एफ आएगा उनतालीस और उनतालीस किन दो संख्याओं के बीच है, पैंतीस और चालीस के बीच है। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, छः नंबर पे। अब छः नंबर के क्वेश्चन में देखिए कह रहा है कि दो धनात्मक संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक यानी LCM HCF के का तेरह गुना है। तो एलसीएम क्या है, एलसीएम जो है एचसीएफ का तेरह गुना है, यानी कि एचसीएफ हम सीधे सीधे मान लेते हैं कि एचसीएफ हमारा एच है, तो एलसीएम इसका क्या हो जाएगा, तेरह एच हो जाएगा, क्योंकि इसका तेरह गुना है। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा तेरह एच और एचसीएफ क्या हो जाएगा, एच हो गया। ये दोनों चीज़ पता चल गया। फिर यहाँ कह रहा है कि एचसीएफ और एलसीएम का योग यानी इन दोनों का योग यानी कितना हो जाएगा, चौदह एच। इसका योग कितना है, पाँच सॉरी दो सौ बावन। तो एच का मान यहाँ से क्या हो जाएगा, तो एच का मान यहाँ से निकालेंगे तो एच का मान हो जाएगा अट्ठारह। अट्ठारह में जब चौदह का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ बावन ही आएगा, मतलब चौदह से जब काटेंगे तो ये अट्ठारह बार में कटेगा। तो एच का मान आ गया अट्ठारह, तो एलसीएम क्या आ जाएगा, एलसीएम आपका हो जाएगा, एलसीएम देखिए एलसीएम हो जाएगा तेरह गुणे अट्ठारह, क्योंकि ये तेरह गुना है एलसीएम अट्ठारह मतलब एचसीएफ का, तो ये तेरह गुणे अट्ठारह। कह रहा है कि यदि उनमें से एक संख्या इतना हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए एक फार्मूला आप लोग ध्यान रखिएगा, एक फार्मूला होता है कि एलसीएम, अगर LCM HCF, LCM HCF गुणे एलसीएम गुणे एचसीएफ बराबर क्या होता है, पहली संख्या यानी पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। ये एक फार्मूला होता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा कि एलसीएम एचसीएफ में एक फार्मूला ये होता है कि एलसीएम गुणे एचसीएफ बराबर होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, यानी कि दो संख्याएं हैं उनका गुणनफल उनके एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है। ये फार्मूला याद रखिएगा, एलसीएम एचसीएफ बराबर क्या होता है, एलसीएम गुणे एचसीएफ बराबर होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। तो यहाँ हमें एलसीएम भी पता चल गया, एचसीएफ भी पता चल गया। एलसीएम क्या है, तेरह गुणे अट्ठारह और एचसीएफ क्या है, अट्ठारह है। और पहली संख्या क्या दिया है, चौवन, क्या दिया है, चौवन। तो दूसरी संख्या पूछा है तो दूसरी संख्या मान लेते हैं ये है। अब हम आसानी से निकाल सकते हैं, अट्ठारह तिया चौवन, तीन छाक अट्ठारह, तिरछाक अठहत्तर, तो दूसरी संख्या क्या आ गई, अठहत्तर आ गई। बस इसी को हमें सॉल्व करना था, तो ये ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। ये फार्मूला आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी यूज होने वाला है। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सात नंबर पे।
अब देखिए सात नंबर के क्वेश्चन में कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 1014 में जोड़ने पर ऐसी संख्या प्राप्त हो जिसे तीन चार पाँच छः से विभाजित करने पर कोई शेषफल ना प्राप्त हो। तो यानी कि अगर तीन छः पर सबसे पहले हमें यहाँ देखना है तीन चार पाँच छः से विभाजित करने पर कोई शेषफल ना प्राप्त होने का मतलब क्या है कि ऐसी संख्या हमें लेना है जो तीन चार पाँच छः से विभाजित करने पर कोई शेषफल ना प्राप्त हो, तो वो संख्या कौन सी होगी, तीन चार पाँच और छः का एलसीएम होगा। वो संख्या क्या होगी, इनका एलसीएम। क्यों होगा, क्योंकि देखिए ऐसी संख्या सिर्फ इनका एलसीएम ही हो सकती है। जैसे कि पहले वीडियो में हमने आपको बताया कि एलसीएम ऐसी संख्या होती है जो इनके अपवर्तक में, इनके क्या होते हैं, अपवर्त में, सॉरी अपवर्त में ऐसा अपवर्त होता है जो इसमें भी सेम होता है, इसमें भी वही होता है, इसमें भी वही होता है, वह इसमें भी होता है, और वो अपवर्त क्या होता है, सबसे छोटा होता है। तो इनका एलसीएम ही ऐसी संख्या होगी जो तीन से भी काटने पर कोई शेष नहीं बचेगा, चार से भी काटने पर कोई शेष नहीं, पाँच से भी काटने पर और छः से भी काटने पर कोई शेष नहीं बचेगा। तो इनका एलसीएम अगर निकालना चाहें तो इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। इनका एलसीएम अगर निकालेंगे तो इनका एलसीएम आएगा साठ। जब इनका एलसीएम हमें पता चल गया साठ, तो अब हमसे आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ऐसी छोटी छोटी संख्या हमें बताना है जिसको हम इतना में जोड़ दे तो ऐसी संख्या प्राप्त हो जाए जो इतने से विभाजित हो जाए। तो एलसीएम इसका आ गया साठ, ठीक है। तब जो संख्या आएगी, अब देखिए या तो साठ होगी या तो कोई साठ का मल्टीपल होगा जिससे हम मतलब इन संख्याओं से डिवाइड करें तो कोई शेषफल ना बचे, तो साठ होगा। तो साठ तो देखिए इसके नज़दीक तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे, वो संख्या निकालेंगे जिससे हमको डिवाइड करना है। तो देखिए एक हज़ार चौदह है, इस संख्या में कोई ऐसी संख्या जोड़ेंगे जिससे हम इससे डिवाइड करें, अगर साठ से डिवाइड करें तो कोई शेषफल ना बचे। तो पहले हम सब चेक करेंगे कि ये जैसे ऐसे भाग दे करके चेक करेंगे कि कितना शेष आ रहा है। तो साठ से इसको हम भाग करेंगे, तो साठ से अगर भाग करेंगे तो एक बार जाएगा, देखिए साठ एक आ गया और यहाँ पे आ गया चार इकतालीस। फिर हम क्या करेंगे, चार यहाँ से उतारेंगे, ये भाग करना आप लोग जानते होंगे, तो ये कितनी बार जाएगा, छः बार। ये कितना हो जाएगा तीन सौ साठ, ये चार हो गया और ये पाँच और ये चौवन बचा। अब देखिए ये चौवन हमारा कितना बचा, शेष बचा। अब हम क्या समझाना चाह रहे हैं, अभी तक तो हमने भाग दिया, अब यहाँ पे समझिएगा। कह रहा है कि एक हज़ार चौवन में कौन सी संख्या हम जोड़ दें, मतलब छोटी सी छोटी संख्या कि जो संख्या प्राप्त हो वो इतनी संख्या मतलब तीन चार पाँच से विभाजित करने पे कोई शेषफल ना प्राप्त हो। तो वो संख्या तीन चार पाँच से जो विभाजित करने पे संख्या, तो हम अलग अलग या तो निकालें या तो हम क्या कर सकते हैं, सीधे सीधे हम क्या करें, इनका एलसीएम से डिवाइड करें। एलसीएम से डिवाइड करेंगे, अगर देखिए तीन से चार से पाँच से डिवाइड छः से डिवाइड होने वाली संख्या यानी साठ से डिवाइड होने वाली संख्या होगी, इनके एलसीएम से डिवाइड होने वाली संख्या होगी। लेकिन हमने इनके एलसीएम से एक हज़ार चौदह को डिवाइड किया तो हमारा शेष कितना बचा, जो है चौवन बचा। अब चौवन देखिए ये चौवन बचा और हमें और अगर भाग देना चाहें यहाँ पे तो कितना रहे, तो साठ रहे तो भाग पूरा पूरा चला जाएगा। अभी साठ रहे तो ये भाग पूरा पूरा चला जाएगा। तो अभी इसमें कितनी की कमी है, चौवन तो यहाँ है, अगर कितना और रहता तो साठ हो जाता। तो इन दोनों का अंतर निकालेंगे तो कितना छः और रहता, यानी चौवन छः साठ, छः और रहता तो भाग पूरी पूरी चली जाती। तो हमें क्या करना होगा, अब एक हज़ार चौदह में क्या जोड़ना होगा, चौवन यहाँ बचा है, छः की कमी है तो हम छः जोड़ेंगे। यही चीज़ हम आपसे बताना चाह रहे थे। बस इस क्वेश्चन का इतना ही मोटिव है, इसको आप समझ लिए तो समझ लीजिए काम हो गया। ऐसे कई सारे क्वेश्चन आएंगे। देखिए यहीं पे एक चीज़ और आता है कि इसमें से ये भी पूछ सकता है कि कौन सी संख्या हम घटाएं। तो जब घटाना होता तो देखिए हमें चाहिए पूरा पूरा भाग जाने के लिए कितना चाहिए, यहाँ तीन सौ साठ तक चाहिए। मतलब अगर ये भी तीन सौ साठ होता तो यहाँ तीन सौ साठ यानी पूरा कट जाता। जो ये चौवन बच रहा है, ये चौवन अगर नहीं होता तो हमारी पूरी पूरी भाग चली जाती। तो अगर घटाने की बात करें तो इस चौवन को घटाएंगे, लेकिन जोड़ने की बात करें तो इन दोनों का अंतर हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। आशा करते समझ में आ गया होगा, अगर नहीं भी आया होगा तो और भी क्वेश्चन है उससे भी आपको क्लियर हो जाएगा। आइए अब आठवें नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए ये आपका एक आसान सा क्वेश्चन है, आठ नंबर। इसमें क्या कह रहा है कि एक्स और वाई एक सौ पैंसठ, दो सौ सत्तानवे और चार सौ पंचानवे के क्रम से लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक हैं। तो एक्स और वाई का आपको अनुपात निकालना है। एक्स क्या है, एलसीएम है। तो इन संख्याओं का एलसीएम देखिए निकालेंगे, गुणनखंड विधि या किसी भी विधि से आप निकालेंगे तो इनका जो एलसीएम आएगा वो आएगा चौदह सौ पचासी। क्या आएगा, चौदह पचासी आएगा। ये निकाल लीजिएगा, एलसीएम आपको खुद ही निकालना है। एच सी एफ वाई अगर देखा जाए तो भाग विधि से आप निकालिएगा तो इनका एच सी एफ आएगा तैंतीस। भाग विधि से निकालिएगा तो इनका एच सी एफ क्या आएगा, तैंतीस। इतना आपको खुद से ही करना है क्योंकि देखिए एग्जाम में कैलकुलेशन आपको खुद ही करना है। एलसीएम निकालने के लिए कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, एलसीएम आप निकाल सकते हैं। एलसीएम और एच सी एफ ये आ गया तो इनका अनुपात पूछ रहा है कि एक्स बटे वाई का मान हमें बताना है। तो एक्स है चौदह सौ पचासी और वाई क्या है तैंतीस। तो हम इसको डिवाइड कर देंगे तैंतीस और सॉरी चौदह पचासी और तैंतीस से, तो ये कितनी बार में कटेगा आपका, पैंतालीस बार में कट जाएगा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा forty five, option number D. आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नौवें नंबर पे। अब देखिए जो हमने फार्मूला बताया था यहाँ दिया है दो संख्याओं का लघुत्तम यानी एलसीएम एचसीएफ दिया है, एक संख्या दिया है तो दूसरी संख्याओं का योग पूछा है। तो पहले हमें दो दोनों संख्याओं का योग पूछा है तो दोनों संख्याओं हमें पता होनी चाहिए। तो देखिए हमने आपको फार्मूला क्या बताया था, एलसीएम गुणे एचसीएफ, एलसीएम गुणे एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। ये फार्मूला याद रखिएगा। एलसीएम क्या दे रखा है, एलसीएम सॉरी यहाँ देखिए दो संख्याओं का एलसीएम वैसे पच्चीस तो होगा नहीं, एलसीएम आपका एक सौ पचास होगा और एचसीएफ क्या होगा, पच्चीस होगा। इसको बाद में क्रमशः दिया है तो इसको मतलब बाद में देना चाहिए था, इसको पहले देना चाहिए था।
पहली संख्या क्या दिया है? पचास दिया है और दूसरी संख्या हमको निकालना है, तो इसको हम पचास से काट देंगे तो तीन बार में, तो दूसरी संख्या क्या आ गई? पचहत्तर। अब हमें पहली संख्या और दूसरी संख्या का पता चल गया, पहली संख्या है पचास और दूसरी संख्या क्या आ गई? पचहत्तर। इन दोनों का योग हमसे पूछा है तो हम योग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा? एक सौ पच्चीस। यही ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आइए, आसान सा क्वेश्चन था ये। दसवें नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए, ये भी आपका आसान सा क्वेश्चन है, बस हमें क्या पे समझना है। यहाँ पे कह रहा है कि पहली चार अभाज्य संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक और पहली तीन भाज्य संख्याओं का महत्तम समापवर्तक। तो अभाज्य संख्याएं और भाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं? देखिए, अभाज्य संख्या वो होती हैं जो अपने और एक के अलावा किसी और संख्या से विभाजित नहीं होती हैं। तो ऐसी कौन कौन सी संख्या होती हैं? तो देखिए, आपका एक अगर कहें तो ये अभाज्य संख्या नहीं होती, ये याद रखिएगा, एक अभाज्य संख्या नहीं होती है। पहली जो आपकी अभाज्य संख्या होती है वो दो होती है, दो से स्टार्ट होती है, यानी एक अभाज्य संख्या ना तो ये भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है, इसको ध्यान रखिएगा, एक को कभी मत भाज्य अभाज्य संख्या में लीजिएगा। तो पहली अभाज्य संख्या दो, इसके बाद तीन, चार तो आपकी विभाजित हो जाती है तो चार नहीं होगी। उसके बाद कौन सी संख्या होगी? पाँच, तो चार संख्या लेनी है तो इसके बाद कौन सी संख्या होगी? सात। ये चारों क्या हो गई? अभाज्य संख्या। और इनका हमसे क्या पूछ रहा है? एलसीएम। तो इनका एलसीएम अगर निकालें तो देखिए, अभाज्य संख्याओं का जो एलसीएम होता है इनका गुणनफल ही होता है, क्योंकि इनमें ऐसी कोई संख्या कॉमन होती नहीं है। तो क्या होता है बेसिकली इनका गुणनफल होता है, यानी दो तीन छः पच्चीस तीस, और तीस का गुणे सात करेंगे तो कितना होगा? दो सौ दस हो जाएगा। तीस गुणे सात करेंगे तो दो सौ दस, यानी इनका एलसीएम क्या आ गया? दो सौ दस। और कह रहा है कि पहली तीन भाज्य संख्याओं का महत्तम, तो पहली तीन भाज्य संख्याएं कौन कौन सी? देखिए, पहली भाज्य संख्या आपकी है चार, फिर दूसरी भाज्य संख्या छः, तीसरी भाज्य संख्या आठ, और तीन ही भाज्य संख्या हमें लेना है तो तीन संख्या हमने भाज्य ले लिया। तो इनका एचसीएफ निकालना है तो इनका एचसीएफ क्या होगा? ऐसी संख्या जो सभी को डिवाइड कर ले तो वो कौन सी संख्या होगी? दो होगी, जो इसको भी डिवाइड करेगी, इसको भी, इसको भी। देखिए चार नहीं हो सकती क्योंकि चार इसको डिवाइड नहीं करेगी। तो ये हमारा इसका एचसीएफ क्या हो गया? दो। तो हमसे पूछा है इनका अनुपात, तो एलसीएम अनुपात हमसे क्या पूछा है? एचसीएफ पूछा है। तो एलसीएम है 210 और एचसीएफ क्या है? दो। तो अनुपात क्या हो जाएगा? 105 अनुपात एक। तो यही आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, 105 अनुपात एक इनका जो है अनुपात हो जाएगा LCM HCF का। अब आइए ग्यारह नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। छोड़िए दस क्वेश्चन इस वीडियो में दस ही क्वेश्चन रहने देते हैं, ग्यारह नंबर को छोड़ते हैं। अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, दस ग्यारह से मतलब लेकर के आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे।
अब देखिए आपके काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन मिलने वाले हैं LCM HCF में। बस एक ही आपको कंसेप्ट समझना था, एक ये फार्मूला एलसीएम गुणे एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, और ये कंसेप्ट ये समझना था कि अगर एचसीएफ को हम बाहर निकाल दें तो जो उसका मल्टीपल में अन्य संख्याएं बचेंगी वो एक दूसरे से क्या होंगी, कोप्राइम। इसी कंसेप्ट को अगर आपने सीख लिया तो बाकी सब क्वेश्चन आपको क्या हो जाने वाले हैं, आसान हो जाएंगे। बस आपको ये सीखना है एक चीज़ और कि हमें एचसीएफ कैसे निकालना है, जल्दी से हमें एचसीएफ कैसे निकालना है, कौन से तरीका में भाग विधि लगाना सही रहेगा, कौन से तरीके में हम क्या करेंगे अंतर विधि से। तो ये चीज़ें अगर आप सीख गए तो काफ़ी ज़्यादा LCM HCF में आपको ऑप्शन से भी सवाल सॉल्व हो जाएंगे, और कुछ तो आपको LCM HCF अगर निकाल लिए तो इस तरीके से सॉल्व होंगे, कुछ पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, मतलब आसान क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे। थोड़े बहुत क्वेश्चन हैं जो थोड़े से आपको टफ लगेंगे, वही हम आपको बताते चलेंगे। बाकी इस वीडियो के बाद जो भी वीडियो आएगा उसमें हम बहुत तेज़ी से क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे और जल्दी से जल्दी इस मतलब चैप्टर को ख़त्म करेंगे। उसके बाद से हम नंबर सिस्टम को ख़त्म कर लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, नंबर सिस्टम ख़त्म कर लेंगे, क्योंकि इसी पैटर्न पे LCM HCF पे ही मैक्सिमम क्वेश्चन आपके नंबर सिस्टम के सॉल्व हो जाएंगे। यानी हमने अगर LCM HCF पढ़ लिया तो हमारा फिफ्टी परसेंट समझ लीजिए कि नंबर सिस्टम कंप्लीट हो गया। कुछ चीज़ें हैं जो नहीं है नंबर सिस्टम में, हमें अलग से पढ़ना है, वो भी आसान सी चीज़ें हैं, उसको भी हम आपको बता देंगे। बाकी LCM HCF आप पढ़ लिए, नंबर सिस्टम फिफ्टी परसेंट समाप्त। उसके बाद से आपको नंबर सिस्टम के कुछ टॉपिक है ख़त्म करके, और उसके बाद से हम क्या करेंगे, रेशियो प्रपोर्शन पढ़ लेंगे, और उसके बाद से हम पार्टनरशिप, हमारा ये बुक हो जाएगा कंप्लीट। पूरी बुक हमने देखिए एक दो चैप्टर जैसे डी I, D I हमने छोड़ दिया, और सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन और डी आई लगभग सबको आता है, डी आई नहीं आता है तो डी आई के लिए हम आपको बता दे रहे हैं कि आपको पेट के लिए पी ई टी जो एग्जाम होता है यूपी पेट का, उसके लिए हमने डी आई पढ़ाया। हमारे चैनल पे आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, पेट मैथ डी I, PET math ऐसे करके पेट मैथ, पेट मैथ के लिए आपको डी आई मिल जाएगी, जिसमें हम घटना चक्र के प्रैक्टिस सेट जो है टो सीरीज की, वो टो सीरीज आती है घटना चक्र की, वो प्रैक्टिस सेट का हमने लगभग दस सेट सॉल्व कराया है। दस सेट में मतलब एक सेट में बीस क्वेश्चन, यानी बीस क्वेश्चन और गुणे दस, लगभग दो सौ क्वेश्चन हम डी आई के सॉल्व कराए हैं। आप जा कर के उस प्रैक्टिस सेट से दस नहीं अगर पाँच भी अगर आप सॉल्व कर लेते हैं, पाँच मतलब दस वीडियो हमारे होंगे, एक प्रैक्टिस सेट का हम दो वीडियो अपलोड किए हैं, तो लगभग आपको दस वीडियो मिल जाएंगे। अगर दस वीडियो आप जाके प्रैक्टिस कर लिए तो इस वीडियो का मतलब सॉरी इस बुक का या आपका मतलब जीडी में जितने भी क्वेश्चन पूछते हैं डीआई से, कोई भी क्वेश्चन सिंगल ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे लगेगा नहीं। इसीलिए हम डीआई को नहीं पढ़ा रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हम उसको पढ़ा चुके हैं और यहाँ पे पढ़ाने का मतलब टाइम लगेगा। हम सोच रहे हैं कि ये बुक अब ये चार जो चैप्टर बताए, देखिए नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम और ये LCM HCF आपका चल ही रहा है, ये भी खत्म हो जाएगा नंबर सिस्टम। उसके बाद हम क्या करेंगे, रेशियो प्रपोर्शन और पार्टनरशिप, इतना ख़त्म करके हम सोच रहे हैं कि आप लोगों को प्रैक्टिस सेट सॉल्व करा दें, घटना चक्र का प्रैक्टिस सेट, क्योंकि देखिए अब तक हमने जितना कुछ कुछ पढ़ा है उसके बाद से अगर हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो चीज़ें भूलती चली जाती हैं, तो उसको प्रैक्टिस करना भी ज़रूरी है। तो हम सोच रहे हैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट करवाएं, इसीलिए इन चार चैप्टर को हम बहुत जल्दी ख़त्म करेंगे, उसके बाद हम सीधे सीधे प्रैक्टिस सेट पे आ जाएंगे। तो बाकी वीडियो देखिए कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताते रहें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दिया कीजिए, क्योंकि देखिए देखते हैं ज़्यादा लोग, लाइक बहुत कम लोग करते हैं, तो थोड़ा वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। अगर अच्छा लग रहा है वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। बाकी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोगों का पूरा बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।